हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका समझो इन शॉर्ट्स में। इस सेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म लेके आया हूँ आपके लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम्स के प्रोस्पेक्टिव के अकॉर्डिंग, ठीक है। That is purple revolution, ठीक है। आप सबने वाइट रेवोल्यूशन के बारे में सुना होगा, आप सबने ग्रीन रेवोल्यूशन के बारे में सुना होगा, आप सबने ब्राउन रेवोल्यूशन के बारे में सुना होगा, आप सबने येलो रेवोल्यूशन के बारे में सुना होगा। अब ये न्यू Purple Revolution कौन सी आ गई भाई साहब? तो बिना डरे बिना सहमे आप टेंशन नहीं लो, वीडियो के एंड तक आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा Purple Revolution J and K में जो आई है वो क्या है, और Aroma Mission जो आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिख रहा है ये भी वीडियो के सेशन में आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो शुरू करते हैं। ऑलराइट, ये अभी हाल ही में न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए था, Doda एक गांव है जे एंड के का, Jammu And Kashmir में Doda एक डिस्ट्रिक्ट है। उस डिस्ट्रिक्ट के एक गांव में 500 farmers को, ठीक है ना, 500 farmers ने एक ऐसी कल्टीवेशन की, एक ऐसी एक मतलब ऐसा एक उनको एक जादू मिल गया, उस चीज़ की उन्होंने खेती करी और उनकी इनकम भाई साहब डबल नहीं, ट्रिपल नहीं, क्वाड्रपल्ड हो गई, मतलब 4 गुना ज़्यादा हो गई। क्या जादू मिल गया इनको ऐसा? चलो देखते हैं फिर ऐसा क्या था। इन्होंने बताया भाई साहब हम पहले करते थे मेज़ की कल्टीवेशन, हमने शिफ्ट कर दिया किस पे? lavender पे। जादू मिल गया हमें, क्या? lavender की कल्टीवेशन को ही हम क्या कहते हैं? Purple revolution. Lavender most of you आपको नहीं पता होगा, आपकी सिस्टर्स या आपकी फ्रेंड्स होंगी आपके सर्कल में, आप उनमें से किसी को पूछ सकते हो, या आप यार लड़कियां क्या है मोस्ट ऑफ द टाइम महकती रहती हैं यार, मेरी नज़रों में तो ऐसा कोई भी नहीं लड़की है जो मैंने आज तक देखी हो महक ना रही हो, ठीक है। तो ये सभी का एक राज होता है लड़कियों में, क्या वो महकती रहती हैं, तो उस महक का राज है lavender, ठीक है ना, अरोमा, ठीक। aromatic प्लांट में एक lavender भी आता है, ठीक। तो वो aroma oil, lavender oil and माऊ ऑयल, ये सब क्या है? aromatic प्लांट्स हैं। तो उसकी वजह से ये महक होती है। आप उनसे एक बार पूछना जो लगाती हो क्या है, उस पर पढ़ोगे तो आप उस उसमें प्रॉपर्टीज़ में लिखा होगा aromatic ऑयल या फिर lavender, ठीक। तो उससे ये महक जो आ रही होती है ये lavender का था। तो इन्होंने क्या करा, lavender की खेती करनी शुरू करी, ठीक है। lavender का क्या था, ये किस मिशन के द्वारा पॉसिबल हो पाया है? इस मिशन का नाम था Aroma Mission, ठीक है। Aroma Mission क्या था ये मैं आपको फर्दर वीडियो में डिस्कस कर डिस्कस करके बताऊंगा। फिलहाल आपको ये क्लियर हो गया Purple Revolution था क्या और कहाँ पे आया था और किस वजह से ये जादू जो था सामने आ गया। ऑल राइट, इतना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, ये देख लो एक बार, ये है lavender, ठीक।
लड़कियों की महक का राज, ठीक है, ऑल राइट। हाँ, की पॉइंट देखिए इसका, जो Purple Revolution है अंडर Aroma Mission में, इसमें क्या था, जो First-time farmers इसको इसकी कल्टीवेशन कर रहे थे उनके लिए ये फ्री ऑफ कॉस्ट था। इसकी जो saplings आती हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिली उनको। जो पहले कर चुके थे कल्टीवेट उनको पाँच से छः रुपीज़ पर sapling, ये भी फ्री ही समझो आप, ऑल राइट, इतने में इनको दिया गया। ठीक, समझ आ गया। देन इसका एम क्या था, इनका एम ये था to support domestic aromatic crop. हम बाहर से aromatic crop या फिर अरोमेटिक प्लांट्स ना मंगाएं, यहीं पे उगा के यहीं पे उनका ऑयल निकाल के हम क्यों ना बाद में एक्सपोर्ट करें यार, ठीक है ना, बाहर क्यों ना भेजें, बाहर से मंगाने से अच्छा हम बाहर भेजेंगे, ठीक है। तो ये हमने क्या करा, अपना पर्पल इकोनॉमी बनाने की कोशिश करी। ये याद रखिएगा, इसको हम पर्पल इकोनॉमी भी कहते हैं। क्या? Purple economy, ऑलराइट। अब ये प्रोडक्ट है क्या चीज़ यार, ठीक, इस प्रोडक्ट ये प्रोडक्ट तीन तरीके से आता है। एक lavender ऑयल, सिंपल ऑयल जो इस lavender का निकलता है, एक lavender का वाटर होता है, ये जो है ये इंसेंस स्टिक्स बनाता है, ठीक। एंड हाइड्रोसॉल, हाइड्रोसॉल से हम क्या बन, बनाते हैं, सॉप्स, रूम फ्रेशनर्स, जो आपके रूम्स वगैरह में परफ्यूम्स आती हैं जो रूम की, वो वाली, ठीक है। ये जो ऑयल है, अब असली मैजिक आपको अब पता चलेगा। ये जो ऑयल है ये पर लीटर दस हज़ार का होता है। कितने का होता है? दस हज़ार का। एंड वन मोर थिंग, एक हेक्टेयर, ठीक, एक हेक्टेयर से ये फोर्टी लीटर्स निकलता है, ठीक है, ऑलराइट। और हमारी ऐसी प्रोजेक्शन है कि हम लोगों ने साढ़े पाँच सौ हेक्टेयर ज़मीन लानी है, तो आप सोच ही लो ग्रोथ कितनी हमारी बढ़ जाएगी इसके अंदर, ठीक, Aroma Mission के अंदर। अब समझ आ गया lavender क्या चीज़ है, lavender से प्रोडक्ट कौन कौन से बनाते हैं हम और कहाँ पे ये जादू आया था पहले, ठीक। अब इसको भाई साहब पॉसिबल कैसे हो गया ये? कुछ तो होगा, कोई तो इसका माई बाप होगा जिन्होंने तरीका लाया होगा, जिनको तरीका सूझा होगा। ये थे भाई साहब, एक तो council of scientific and industrial research C S I R, ये जो है अपनी ऑर्गेनाइजेशन है सेंटर की, कहाँ पे है? दिल्ली में है ये भाई साहब। ये I I M, I I M नहीं, आई आई I am, ठीक है, Indian Institute of Integrative Medicine Jammu, ये भाई साहब तो जम्मू में है, नाम से ही पता चल गया होगा आपको, ठीक है। ये जे एंड के की बॉडी है, ठीक है, और ये वाली सेंटर की है। इन दो बॉडीज़ की वजह से ये पॉसिबल हो पाया है मिशन सक्सेसफुल, ठीक, ऑलराइट। अब इसका ये क्या था मेन जो सिग्निफिकेंस इसका आया, क्या गवर्नमेंट क्या चाह रही थी 2022 तक फार्मर्स की इनकम डबल करना। अब 22 से पहले पहले ये अभी 21 ही चल रहा था, इन्होंने डबल क्या क्वाड्रेटबल कर दी, ठीक है, चो चार गुना बढ़ा दी भाई साहब। आप दो गुना बोल रहे थे, ये लो खुश, आप lavender की कल्टीवेशन करो और जादू ही जादू पाए। और इसमें एक क्या था, वुमेन्स की जो वुमेन फार्मर्स थे उनको ग्रोथ मिली। क्या था आज तक जैसे मेज़ था, राइस की कल्टीवेशन आ गई, वहाँ पे वुमेन्स की इतनी पार्टिसिपेशन नहीं रहती। अब ये जो था क्या अरोमेटिक प्लांट्स, यहाँ पे वुमेन्स को मौका मिला अपना हाथ बटाने का, अपना जो शक्ति दिखाने की कि हाँ भाई हम भी कुछ हैं, सिर्फ खाना बनाने के लिए नहीं है हम। इक्वालिटी यहाँ पे दिखाई गई, ठीक है, तुम कर सकते हो तो हम भी कर सकते हैं, हम परफ्यूम लगाएंगे तो हम खुद ही उगाएंगे ना वो फूल, भाई साहब तुम काहे उगा के दोगे, हम खुशबू लगा रहे हैं तो हम खुद ही उगाएंगे, ठीक है। <laughs> तो ये वुमेंस की भी, वुमेंस फार्मर जो थी यहाँ पे इनको भी इंक्लूसिव ग्रोथ मिली। ऑलराइट, ये आप लोग देख सकते हो, ये भी Doda का फोटो है, वुमेंस कलेक्ट कर रही हैं lavender के फूल। ऑलराइट, देन फर्दर आपको मैं बता देता हूँ ये मिशन था क्या, Aroma Mission जो था ये है क्या चीज़। ये जो था सेंटर ने, ठीक है, सेंटर ने Aroma Mission 2016 में लॉन्च करा, देन जे एंड के में 2018 में लॉन्च करा। जे एंड के में आप लोग कुछ इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो याद रखेंगे, rajauri, रामबन, Doda, Pulwana, ठीक है, ये कुछ डिस्ट्रिक्ट्स थी जिनमें ये लॉन्च करा गया था, ठीक है। और इसकी जब डिमांड बढ़ी और उन्होंने देखा कि भाई साहब मेन इसका क्या था, जो वेस्ट लैंड है, ठीक है, वेस्ट लैंड थी जो, वहाँ पे आप इसको उगा सकते थे, मतलब जो आपकी बंजर ज़मीन है, आप कुछ तो फ़ायदा उठाओ, अरोमेटिक प्लांट्स लगा दो वहाँ पे, ठीक है। अब ये जो एरियाज़ थे, इन एरियाज़ में ये बेस्ट क्यों था, जहाँ पे बारिश कम होगी, इतनी ज़्यादा नहीं होती, तो ये वहाँ पे भी अपनी कल्टीवेशन अच्छे से, कल्टीवेट अच्छे से हो जाते हैं अरोमेटिक प्लांट्स, ठीक है। अब ये था फेज़ वन, ठीक है, जिसने इतना अच्छा खासा फ़ायदा पहुँचाया। अब हम ला रहे हैं फेज़ टू। अब फेज़ टू से हमने क्या करा, हमने अपने आस पड़ोस या फिर इंडिया की जितनी भी स्टेट्स थी उनमें जहाँ जहाँ पॉसिबल था कि हाँ भाई ये वहाँ वहाँ हो सकते हैं, तो हमने क्या करे, वहाँ से लोगों को इनवाइट करना शुरू करा कि भाई आओ आप भी देखिए, ठीक है ना। तो हमने फेज़ टू के इनॉग्रेशन पे किस किस को इनवाइट करा, उत्तराखंड को बुलाया, ठीक है, नागालैंड को बुलाया, आसाम को बुलाया, देन हमने अरुणाचल प्रदेश को बुलाया, हिमाचल प्रदेश को बुलाया कि आओ आप भी देखो कि lavender aromatic प्लांट्स की कल्टीवेशन जो है कैसे हो रही है और कितना प्रॉफिट दे रही है। ठीक है, तो ये सब आए, इनने lavender कल्टीवेशंस को देखा। तो अब हमने एक नया मिशन जो है अपना एम है क्या, पंद्रह सौ, कितना बोला मैंने, पंद्रह सौ हेक्टेयर्स, ऑलराइट, पंद्रह सौ हेक्टेयर्स हमने नेक्स्ट थ्री इयर्स तक कल्टीवेट करना है। किसमें, aromatic प्लांट्स में। ठीक है, जहाँ फ़ायदा वही चीज़ होगी। ठीक है, इस चीज़ ये आपको समझ आ गया बेसिक जो था। अभी मिशन फेज़ टू भी मैंने आपको बता दिया है, होप सो आपको ये क्लियर होगा। और हाँ, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट aromatic जो प्लांट्स होती हैं वो बता देता हूँ जो एग्ज़ाम में आपको पूछ सकते हैं। aromatic प्लांट्स ये आप अपने नोट्स में लिख भी सकते हैं क्योंकि इम्पोर्टेंट है। एक तो आ गया आपका lavender, ठीक, नेक्स्ट वन आ गया आपका डमेस्क, ठीक, देन नेक्स्ट वन आ गया हमारे पास मास्क बाला, ऑलराइट, देन नेक्स्ट वन आ गया हमारे पास M A U V E mauve, alright. ये कुछ aromatic प्लांट्स हैं जिनकी वजह से ये कल्टीवेशन पॉसिबल हो पाती है। ऑलराइट, तो इतना सा था हमारा इस वीडियो सेशन का। तो इसमें एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर दूं कि हमारी प्रोजेक्शंस क्या हैं। ठीक, Aroma Mission के अंडर जो हमने प्रोजेक्शन लगा रखी हैं, ठीक है, प्रोजेक्शंस जो लगा रखी हैं हमने वो हैं कि हमने एडिशनल पाँच हज़ार पाँच सौ हेक्टेयर्स ज़मीन जो है वो कैश क्रॉप्स के पर्टिकुलर टारगेट रखा है। किसके लिए? कैश क्रॉप। ठीक, स्पेसिफिकली हमने क्या रखा है, ये aromatic प्लांट्स। ऑलराइट, ये हमारी कुछ प्रोजेक्शंस हैं जो आपको याद रखनी है। ठीक है, बस ये वही सब है जो मैंने आपको बताया है। फार्मर्स को बेनिफिट्स देना है, उनकी जो वेस्ट लैंड है उसको उसके ऊपर ही, और प्रोटेक्शन उस उनकी फार्मर्स की, उनके ग्रेजिंग एनिमल्स के लिए भी, वहाँ उनके लिए भी वो है, अच्छा है। ये एक अच्छा खासा इफ़ेक्टिव बाय बैक मैकेनिज्म है, जितना आप खरीदोगे उससे डबल डबल क्या ट्रिपल क्या, आप चार गुना उससे ज़्यादा कमाओगे। इसके इससे हमारा क्या हो रहा है, ये पर्पल इकॉनमी हो रही है, ठीक है ना, पर्पल इकॉनमी, ये चीज़ मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, याद रखिएगा, ठीक है। एंड एक बार मैं फिर से रिवीजन करवा देता हूँ आपको, मतलब एक दो क्लियर कर देता हूँ कि ये दो बॉडीज़ ने जे एंड के में लॉन्च करा था। एक थी CSIR, alright, and next one थी हमारे पास कौन सी, आई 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 जे, ठीक है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और सेंटर ने इसको लॉन्च करा था 2016 में, जे एंड के में आई थी 2018 में। क्या आया था ये, mission aroma. So that's all for today. Hope so आपको ये Purple Revolution अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you so much. Keep learning, keep sharing, do subscribe our YouTube channel. God bless you.